अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. आज की इस वीडियो में capital smart city की साइट पे जो इंटरचेंज पे डेवलपमेंट हो रही है उसके हवाले से बताऊंगा, and most importantly capital smart city के जो इंटरचेंज का डिज़ाइन है वो कैसा होगा वो भी इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। जो डिज़ाइन मैंने विटनेस किया है वो मेरे लिए बहुत बड़ा सरप्राइज़ था और डेफिनेटली वो डिज़ाइन मेंबर्स के लिए बहुत बड़ा सरप्राइज़ होगा। इंटरचेंज बनेगा बट वो इंटरचेंज इतना शानदार डिज़ाइन का होगा ये मैंने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। बट लेटर ऑन जब सोसाइटी की तरफ से वो ऑफिशियली रिवील किया जाएगा तो डेफिनेटली आपको उसके बारे में एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि सोसाइटी ने इस इंटरचेंज का डिज़ाइन जो है वो कितना बड़ा मास्टर प्लान किया है या कितना बड़ा मास्टर स्ट्रोक है for the members of Capital Smart City कि जिन्होंने भी capital smart city में इन्वेस्टमेंट कर रखी है डेफिनेटली उनकी इन्वेस्टमेंट पे आने वाले दिनों में एक बहुत अच्छा खातिर ख्वाह रिजल्ट आएगा in the form of returns. इसलिए इस इंटरचेंज के डिज़ाइन का जिक्र जो हम वीडियो के एंड पे करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल इस वीडियो में जो डिटेल बातें होंगी, नंबर वन जो capital smart city की तरफ से स्लिप इन बनाया गया है उसके हवाले से बताऊंगा, और इंटरचेंज के जो लूप्स बन रहे हैं यानी कि आपका जो एग्जिट लूप और एंट्री लूप्स हैं उसके हवाले से बताऊंगा। और for the time being till the time officially interchange पे कंस्ट्रक्शन का आगाज़ नहीं होता, टिल that time जो एंट्री पॉइंट है, स्लिप इन पॉइंट है जो अभी आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये पॉइंट तो काफ़ी हद तक विजिबल है क्योंकि सोसाइटी की तरफ से तकरीबन आज से चार या पाँच माह पहले इस पॉइंट को ओपन कर दिया गया था। लेकिन जो एग्जिट पॉइंट है यानी अगर आप इस्लामाबाद से लाहौर जा रहे हैं तो आपके लेफ्ट साइड पर ये पॉइंट आता है जहाँ से आप एंट्री ले सकते हैं। अगर आप एग्जिट लेते हैं तो you have to go to Chakri interchange और वहाँ से दोबारा आपको इंटरचेंज से लूप से आउट होके इस्लामाबाद की तरफ वापस आना पड़ता है। तकरीबन आज की डेट में सेवेंटी किलोमीटर का डिस्टेंस ऐड हो जाता है, यानी कि इस पॉइंट से चक्री इंटरचेंज जाना थर्टी फाइव किलोमीटर और दोबारा वापस आना चक्री इंटरचेंज से, वो डिस्टेंस जो है वो बिल्कुल यूजलेस है आज की डेट में। Capital smart city में भी आफ्टर ईद जो capital smart city का ऑफिशियल स्लिप आउट पॉइंट होगा उसको भी ओपन कर दे और उसके बाद फिर मेंबर्स जो हैं वो साइट पे ईजिली कम्यूट कर सकेंगे। और सबसे बड़ी बात, capital smart city के इंटरचेंज में जो डिज़ाइन आए हैं, जो चेंजेस आए हैं, वो मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपको बूथ्स नज़र आ रहे हैं, ये capital smart city का जो टोल प्लाजा होगा, जैसे कि आप इस्लामाबाद से लेट से लाहौर जा रहे हैं, जो आपका टोल प्लाजा आपको नज़र आता है सबसे पहले, उस टोल प्लाजा क्रॉस करने के बाद आप टोल जो टैक्स है वो उसकी स्लिप लेते हैं और जिस पॉइंट से आप एग्जिट लेते हैं उस पर आप उसकी पेमेंट करते हैं। सेम गोज फॉर this कि capital smart city का अपना जो टोल प्लाजा है वो भी ईद के बाद बहुत जल्दी ऑपरेशनल हो जाएगा। और उसके साथ साथ जो लूप्स हैं, यानी कि आप टोल प्लाजा क्रॉस करते हैं और आपने दोबारा लेट से एग्जिट लेना है इस्लामाबाद की तरफ या लाहौर की तरफ, तो जो एक ब्रिज के साथ लूप आपको नज़र आ रहा है, ये लूप की कंस्ट्रक्शन जो है ये आज से एक महीना पहले एग्जिस्ट नहीं करती थी और आज आपके सामने फिजिकली एक कारपेटेड फॉर्म में लूप मौजूद है कि अगर आप चाहें तो इस्लामाबाद से यानी capital smart city की साइड से एग्जिट लेके ऑपोजिट साइड पे जा सकते हैं और ऑपोजिट साइड पे जो स्लिप आउट पॉइंट बन रहा है जहाँ पे रोड की कारपेटिंग भी होगी और प्रॉपर गेट भी नस्ब हो गया है, उस हवाले से बताऊंगा। इसके साथ इस वीडियो में आप ग्राउंड फुटेज प्लस साथ साथ एरियल फुटेज दोनों देखेंगे ताकि मेंबर्स को क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके। मेरे ख्याल में आने वाले दिनों में capital smart city में ईद के बाद शायद बहुत ज़्यादा चेंजेस आपको देखने को मिलें। रीज़न इज़ कि अभी अगर आज की डेट में आप साइट विजिट करते हैं तो ओवरसीज़ सेंट्रल की जो साइट है उसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी से काम हो रहा है। इनफैक्ट मैं आने वाले दिनों में इंशाल्लाह उसकी फुटेजेस पोस्ट कर दूंगा, क्योंकि capital smart city की इंतजामिया का ये प्लान है कि सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में हम ओवरसीज़ सेंट्रल को जो डिफरेंट ब्लॉक्स हैं या डिफरेंट सेक्टर्स बने ओवरसीज़ सेंट्रल में, उनमें से मेजोरिटी सेक्टर्स को पोजेशन ऑफर कर दें ताकि मेंबर्स इक्वली, यानी अगर आप ओवरसीज़ ईस्ट में प्लॉट लेते हैं तो आपको पोजेशन ऑफर होता है, अगर आप Overseas Prime 1 में प्लॉट लेते हैं तो आपको पोजेशन ऑफर होता है, एग्जैक्टिव ब्लॉक में अगर आप बी ब्लॉक तक पोजेशन लेते हैं, बी सेक्टर में पोजेशन लेते हैं तो आपको पोजेशन ऑफर होता है, लेकिन सेंट्रल में आपको पोजेशन कहीं भी ऑफर नहीं होता। इसलिए सोसाइटी की तरफ से सेंट्रल की जो डेवलपमेंट है उसे सितंबर की टाइमलाइन के साथ, जो साइट इंजीनियर्स के साथ मेरी बात हुई है, सितंबर की टाइमलाइन के साथ उसको डेवलप किया जा रहा है कि सितंबर 2023 में हमने ओवरसीज़ सेंट्रल के मेंबर्स के लिए पोजेशन ओपन करना है। उसके साथ साथ आप दो पॉइंट्स अब नोट कर लें कि दो पॉइंट से आपको बहुत ज़्यादा तेज़ी से काम होता हुआ नजर आएगा। नंबर वन तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, जो आज की वीडियो है वो स्पेसिफिकली जिस पॉइंट के हवाले से है वो पॉइंट ये बनता है कि इंटरचेंज की जो लूप्स बनने लगी हैं और ऑपोजिट साइड पे इंटरचेंज के, यानी मोटरवे के दूसरी तरफ जहाँ पे आपको capital smart city का अपना साइट ऑफिस या कैंप ऑफिस मिलता है, जहाँ पे स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट बैठती है, उस कैंप ऑफिस के बिल्कुल साथ ही आपको स्लिप आउट भी एक बना हुआ नजर आएगा। ये इंटरचेंज जो ईद के बाद है मोस्ट प्रॉब्ली ऑपरेशनल हो जाएगा। तो उसके बाद मेंबर्स के लिए जिन्होंने भी प्लॉट ले रखा है, इस्लामाबाद से capital smart city कम्यूट करना, आना और जाना इक्वली उतना ही आसान हो जाएगा जितना आज की डेट में आप capital smart city में आसानी से विजिट कर सकते हैं। लेट से F11 head office से आज की डेट में आप साइट पे जाते हैं तो हार्डली 25 से 30 मिनट्स में आप एग्जैक्ट साइट पे पहुंच सकते हैं, क्योंकि आज की डेट में आपको जितनी कम्यूट मिलती है, मोस्टली जो कम्यूट मिलती है वो सिग्नल फ्री मिलती है, यानी आप कश्मीर हाईवे या श्रीनगर हाईवे पर ट्रैवल करते हैं पहले, उसके बाद आप मोटरवे पर ट्रैवल करते हैं, तो सिग्नल फ्री कम्यूट है तो आप ईजिली बआसानी जा सकते हैं। लेकिन आने वाले दिनों में डेफिनेटली जब साइट पे दोनों साइड ऑपरेशनल होंगी तो मेरा ख्याल है कि मेंबर्स की तरफ से साइट पे कंस्ट्रक्शन जो है उसको काफ़ी हद तक प्रमोट किया जाएगा। कंस्ट्रक्शन करें तो मेंबर्स को इसमें काफ़ी हद तक आसानी भी होगी, क्योंकि आज की डेट में capital smart city की साइट पे आपको प्लॉट्स जो मिल रहे हैं वो comparison to rest of the Islamabad Rawalpindi बहुत सस्ते मिल रहे हैं। कुछ मेंबर्स इस बात पे आर्ग्यू कर सकते हैं कि capital smart city में इन्वेंट्री जो है वो महंगी है, बट किसी ने आज तक इस बात को डिनाई नहीं किया कि capital smart city शायद पाकिस्तान की वाहिद सोसाइटी है या पहली सोसाइटी है जिसने अपने प्रोजेक्ट में 20% डाउन पेमेंट पे कमर्शियल का पोजेशन और 30% डाउन पेमेंट पे आपको रेजिडेंशियल प्लॉट का पोजेशन जो ऑफर किया है, यानी कि बाकब्जा प्लॉट, पोजेशन वाले प्लॉट आपको 30% डाउन पेमेंट के साथ मिल रहे हैं। तो ये सोसाइटी का एक अचीवमेंट है। इसके बारे में बाद में किसी दिन बात करेंगे। फॉर the time being अगर इंटरचेंज के पॉइंट पे आप आते हैं, सिर्फ जो इंटरचेंज का पॉइंट बनता है, अब अच्छा इंटरचेंज के पॉइंट के हवाले से मैं एक्सप्लेन कर दूँ, 632 कनाल का एरिया है, 632 कनाल का एरिया है, जिस पे इंटरचेंज की जो लूप्स हैं और कंस्ट्रक्शन जो भी हो रही है, जिस पे आज की डेट में काम हो रहा है। जब ये लूप्स और कंस्ट्रक्शन मुकम्मल होंगी तो ये जो आपको स्पेसिफिक एरिया है इसमें कोई रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी, कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी आपको नज़र नहीं आएगी, क्योंकि जो रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ हैं वो आगे जाके स्टार्ट होंगी। ये वाला जो एरिया है ये नेशनल हाईवे अथॉरिटी की डोमेन में आता है, यानी कि एनएचए की प्रीमिसेस है, एनएचए की ओनरशिप में है। Capital smart city ने ये वाली जो लैंड है वो नेशनल हाईवे अथॉरिटी के नाम पर ट्रांसफर करने के बाद इंटरचेंज का अप्रूवल लिया था। तो यहाँ पे आपको कोई ऐसा हाई राइज कमर्शियल नज़र नहीं आएंगे जिस एरिया के स्पेसिफिकली अभी आप वीडियो देख रहे हैं, जो ग्राउंड व्यू देख रहे हैं। इस एरिया के साथ साथ जब आगे एक्सेस पॉइंट पर जाते हैं तो आगे एक गेट प्रिसिंक्ट आता है जहाँ पे सोसाइटी की हाई राइज कमर्शियल्स बनेंगे, यानी मोटरवे से तकरीबन तीन चार सौ मीटर अंदर आने के बाद आपका कमर्शियल एरिया स्टार्ट होगा, जो कि बहुत ही खुशाइंद बात है, क्योंकि जाहिर सी बात है मोटरवे जब गाड़ियों ने बहुत ज़्यादा तादाद में आने वाले दिनों में, अभी तो प्रोजेक्ट में आबादी उस तरह से नहीं है, अभी सोसाइटी की तरफ से जो नौ सौ विलास बनाए जा रहे थे जिनका पोजेशन सितंबर तेईस में ऑफर होगा, उनका पोजेशन भी नहीं आया। तो अभी for the time being society की साइड पे एज सच कोई रेजिडेंट जो है वो नहीं रह रहा, लेकिन फ्यूचर में जब रेजिडेंट्स ज़्यादा होंगे, जब लोग ज़्यादा होंगे, बिजनेसेस ज़्यादा होंगे, हॉस्पिटल्स जाके एसपीडी के अपार्टमेंट्स, न्यू टेक यूनिवर्सिटी, जब इस तरह के इदारे यहाँ पे आएंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे ये शुरू का एरिया जो होगा वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा वहाँ पे ट्रैवल करना। तो सोसाइटी ने उस पूरे एरिया को डिज़ाइन में बिल्कुल खाली रखा है, वहाँ से ग्रीनरी है, वहाँ सिर्फ प्लांटेशन है, इसके अलावा आपको कोई काम नज़र नहीं आता। बाकी अभी जो फुटेज आप देख रहे हैं, इवन दो ये वाले जो प्रीमिसेस भी हैं ये सोसाइटी की अभी कमर्शियल जोन में नहीं है, फ्यूचर में शायद लॉन्च हो यहाँ पे, आगे जाके जब काम होगा यहाँ पे तो डेफिनेटली मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। राइट now हम डॉक्टर इनक्लेव में एंटर हो गए हैं और डॉक्टर इनक्लेव जो पूरा ब्लॉक है वो सोसाइटी की तरफ से मुकम्मल तौर पर रिजर्व्ड है, उसको किसी मेंबर्स को, जनरल मेंबर को वहाँ पे प्लॉट्स ऑफर नहीं किए गए। कुछ मेंबर्स हैं जो जो एक यूएसए बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है आगाज़ के नाम से, वहाँ के मेंबर्स को यहाँ पे कुछ प्लॉट ऑफर किए गए हैं डॉक्टर्स को। मे बी फ्यूचर में जाके कुछ इन्वेंट्री अगर बच जाए तो सोसाइटी उन्हें जनरल मेंबर्स के लिए ऑफर कर दे, डेफिनेटली ऑन कैश। लेकिन आज की डेट में डॉक्टर इनक्लेव में एज सच कोई मेंबर्स को प्लॉट की एलोकेशन नहीं हो रही। बाकी जितने ब्लॉक्स हैं, अगर हम बात करें ओवरसीज़ सेंट्रल की, ओवरसीज़ ईस्ट की और बाकी जितने ब्लॉक्स बनते हैं, तमाम ब्लॉक्स में जो डेवलपमेंट है वो अपनी पेस से जारी है। ओवरसीज़ ईस्ट में डेवलपमेंट में आप अगर बात करें तो सेक्टर एच में एक आपको नई कंस्ट्रक्शन होती है, एक बिल्डिंग की नजर आएगी, मैं बाद में सेपरेटली एक्सप्लेन कर दूंगा। और उसके साथ साथ सेक्टर एच में भी जो सात मरला के विलास और बाकी विलास बन रहे हैं उन विलास पे काम अभी मुकम्मल हो रहा है। इसके साथ साथ अगर आप बात करें ओवरसीज़ सेंट्रल के बारे में तो आपको जो सेंट्रल एक रोड नज़र आता है लीनियर पार्क रोड, उसके राइट और लेफ्ट साइड पर जितने भी ब्लॉक्स हैं उन तमाम ब्लॉक्स का सोसाइटी की तरफ से इतना तेज़ी से काम किया जा रहा है कि एक से डेढ़ महीना पहले साइट पर डेवलपमेंट अगर आप नोटिस करते तो आपको सिर्फ एक पार्ट था थोड़ा सा जो कारपेटेड नज़र आता था, लेकिन आज की डेट में ओवरसीज़ सेंट्रल में आपको डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से नज़र आती है। तो डेफिनेटली एक बहुत ही खुश आइंद बात है कि ये सोसाइटी की तरफ से किया जा रहा है। अभी डेफिनेटली मैं आने वाले दिनों में इंशाल्लाह साइट की डिफरेंट सेक्टर्स की वीडियोस बनाऊंगा तो आपको इस बारे में क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पर जो इस वीडियो का मेन कंसर्न है या मेन टॉपिक है कि capital smart city interchange का design. Capital smart city interchange का डिज़ाइन जो मैंने देखा है नेशनल हाईवे अथॉरिटी को जो सबमिट हुआ है, अब वो डिज़ाइन जो है वो बिल्कुल सेपरेट है। यानी कि मैं इंटरचेंज जब बात करते हैं तो डेफिनेटली हम कंसिडर करते हैं इंटरचेंज को जैसे रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, फैसलाबाद, कराची में इंटरचेंज बनते हैं कि एक बड़ा रोड होता है, उस रोड के साइड पर चार लूप्स बन जाते हैं, यानी कि दो एंट्री पॉइंट और दो एग्जिट पॉइंट, इस तरह के चार लूप्स बन जाते हैं। लेकिन जो capital smart city का इंटरचेंज का डिज़ाइन मैंने विटनेस किया है वो इससे बिल्कुल सेपरेट है, क्योंकि उस डिज़ाइन के मुताबिक जो capital smart city का इंटरचेंज है मोटरवे के नीचे आपको six lane underpass on both sides नज़र आएंगे, यानी टोटल ट्वेल्व लेन का Underpass होगा। और उस Underpass के साथ साथ आपको चार लूप्स मिलेंगे, यानी कि Interchange क्रॉस करने के लिए आपके पास अल्टरनेटिव ऑप्शंस होंगे। एक ऑप्शन तो आपका ये होगा कि आप मोटरवे से डायरेक्टली आप इस्लामाबाद से लेट से ट्रैवल कर रहे हैं टुवर्ड्स लाहौर, तो आप डायरेक्टली स्लिप इन ले सकते हैं। स्लिप इन से मुराद ये है कि आप इस्लामाबाद जाते लाहौर जाते हुए मोटरवे से उतर के आप Underpass से गुजरते हुए डायरेक्टली साइट पे पहुंच सकते हैं, नंबर वन। नंबर टू कि आप स्लिप आउट भी ले सकते हैं, लेकिन जो Underpass होगा उसका फ़ायदा ये होगा कि capital smart city अब चूँकि मोटरवे के ऑपोजिट साइड पर लैंड की बहुत बड़ी प्रोक्योरमेंट कर रहे हैं और लैंड की बहुत बड़ी प्रोक्योरमेंट के साथ साथ वहाँ पे फ्यूचर में आपको डी एच ए नाइन की प्रीमिसेस भी मिलेंगी। अब डी एच ए नाइन भी अगर वहाँ पे आ रहा है, capital smart city वहाँ पे है, तो यहाँ पे इस्लामाबाद रावलपिंडी से एक बड़ा शहर जो है आबाद होने जा रहा है। अगर ट्वेंटी सिटीज़ को देखें और capital smart city की साइट को देखें, प्लस अगर डी एच ए नाइन की साइट को देखें, इस वक्त डी एच ए नाइन के पास अराउंड नाइनटीन थाउजेंड कनाल लैंड है और capital smart city जो है वो डेढ़ लाख कनाल का दावा करते हैं। और फिर आगे जाके ब्लू वर्ल्ड सिटी भी और साथ फैसल टाउन भी है। अगर ये चार प्रोजेक्ट्स तो सिर्फ देख लें, जिनमें से सिर्फ एक प्रोजेक्ट के पास Interchange है, that is capital smart city, तो डेफिनेटली यहाँ पे जो जंक्शन बनेगा यानी फ्यूचर बनेगा वो बहुत ज़्यादा, यानी कि आपने इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। क्यों फ़ायदेमंद होगा? आप इमेजिन करिए पाकिस्तान की अगर अस्सी फीसद आबादी ने ज़िंदगी में कभी कैपिटल की शक्ल देखनी है, दारुल हुकूमत की शक्ल देखनी है, तो they have to pass through this point. अब मोटरवे पे जो फ्रंट है capital smart city का, डेफिनेटली उस फ्रंट के साथ साथ मोस्टली जो है यूनिवर्सिटीज़ हैं, मेडिकल क्लिनिक्स होंगे, आपका थीम पार्क होगा, इसके साथ साथ वहाँ पे पूरा हॉस्पिटल के लिए एक हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट है जो रिजर्व्ड है, वो चीज़ें आपको नज़र आती हैं। तो डेफिनेटली बहुत बड़ा एडवांटेज होगा फ्यूचर में जाके। अभी अगर आज देखते हैं तो आपको साइट पे गुजरते हुए आपको मोटरवे के साथ साथ सारा एरिया ब्राउन से नज़र आता है, लेकिन डिज़ाइन के मुताबिक जब वहाँ पे फ्यूचर में बिल्डिंग्स बनेगी तो बहुत ज़्यादा अच्छा पॉइंट होगा फॉर मेंबर्स जिनके पास ऑलरेडी यहाँ पर इन्वेंट्री मौजूद है। अब बात करते हैं दूसरे टॉपिक पे कि जो स्लिप आउट बन रहा है मोटरवे पे। अगर आप अभी कम्यूट करते हैं, जैसे आप देख रहे हैं मोटरवे पे गाड़ियाँ जो लाहौर और इस्लामाबाद की तरफ जा रही हैं, उन गाड़ियों के लिए अभी सिर्फ जो एंट्री पॉइंट मौजूद है जिसे स्लिप इन कहते हैं। स्लिप आउट का जो पॉइंट है वो एग्जिस्ट नहीं करता, बट ये एग्जैक्ट जो डिमार्केशन मैंने की हुई है, जिस पॉइंट पे आपको स्लिप आउट लिखा हुआ नजर आ रहा है, उस पॉइंट पे जिस तरह का स्लिप इन पे गेट है उस तरह का गेट प्लस जो स्लिप इन पे जिस तरह से रोड थोड़ा सा ज़्यादा कारपेट किया जाता है उस तरह से कारपेटेड पॉइंट ज़्यादा कर दिया गया है। तो फ्यूचर में यानी कि मोस्ट प्रोबेबली इसमें तीन से चार हफ्ते या मैक्सिमम कर लें छः हफ्ते का टाइम होगा कि जब ईद के बाद सोसाइटी की साइट पर दोबारा काम सब कुछ ऑपरेशनल होगा, तो मेरा ख्याल है कि इस पॉइंट पे दोबारा बहुत तेज़ी नज़र आएगी मेंबर्स की। लाहौर से आने वाले मेंबर्स जो हैं उनके लिए डायरेक्टली पॉइंट ये है कि they don't have to use the Chakri interchange और भामरा Interchange, वो डायरेक्टली लाहौर से आएंगे और इस पॉइंट से एंट्री लेके आप एग्जिट लेके दोबारा मंदवाल ब्रिज और अपोजिट साइड पे जाके साइड पे जा सकते हैं। लेट से आप इस्लामाबाद से आ रहे हैं और इस्लामाबाद से आते हुए आपके लेफ्ट साइड पे जो स्लिप इन आता है, स्लिप इन से एंट्री लेके आप साइट को विजिट कर सकते हैं। तो capital smart city फ्यूचर में जाके मेंबर्स को फिजिकल Interchange जो है, जो फिजिकल Interchange से मुराद होती है कि किसी जगह से मोटरवे पे एक पॉइंट है, यानी यहाँ से लेके इस्लामाबाद से लेके लाहौर तक मोटरवे है, किसी प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी के पास उतरने की जगह नहीं है मोटरवे से, you have to use the government interchange जो गवर्नमेंट की तरफ से बनाए गए हैं।
लेकिन capital smart city slip in और स्लिप आउट के साथ प्रॉपर इंटरचेंज ऑपरेशनलाइज कर देगा। बाकी जो एस्थेटिक्स हैं इंटरचेंज की, जो मैंने आपको बात बताई है कि सिक्स लेन ईच, यानी कि अगर आप 12 लेन Underpass की बात करें तो शायद पाकिस्तान का सबसे बड़ा अंडरपास होगा जो capital smart city की साइड पे बनाया जाएगा और जिसका डिज़ाइन मैंने विटनेस किया है। I am not saying कि उसी डिज़ाइन पे कंस्ट्रक्शन होगी, मे बी ये एन एच ए की एक रिक्वायरमेंट हो कि आप डिफरेंट प्रपोजल दें डिज़ाइन के कि आपका डिज़ाइन इस तरह का है और कैपिटल स्मार्ट ने एक वो डिज़ाइन प्रपोजल के तौर पर पुट किया हो, और maybe there is a possibility कि वो वाहिद डिज़ाइन हो जो कैपिटल स्मार्ट ने पुट किया है, क्योंकि जाहिर सी बात है कैपिटल स्मार्ट ने उसको पब्लिक तो नहीं किया, जैसे कि इंटरचेंज के अप्रूवल की जो न्यूज़ थी उसको पब्लिक नहीं किया था, but in any case definitely हम यहाँ पे काम करते हैं, हमारे साथ इन्वेस्टर्स की बहुत ज़्यादा अमाउंट्स यहाँ पे इन्वेस्टेड हैं, तो डेफिनेटली हम अपने होमवर्क मुकम्मल करते हैं, हम चेक करते हैं कि डेफिनेटली ये चीज़ें ऑथेंटिक हैं या नहीं हैं। तो ये चीज़ बिल्कुल ऑथेंटिक है। कैपिटल स्मार्ट सिटी का जो मोटरवे पे इंटरचेंज है वो अंडरपास की फॉर्म में होगा और उसके साथ साथ अभी टेम्प्रेरी एक्सेस के लिए इस ब्रिज को यूज़ किया जाएगा, जिसकी मैंने वीडियो के स्टार्ट में लूप आपको दिखा दिया है और वीडियो के आगे जाके पार्ट में मैंने रिसेंटली आपको वो पार्ट दिखा दिया जहाँ से एग्जिट पॉइंट बनेगा। और ऑपोजिट साइड पे भी आपको मेजर पार्ट्स ऐसे हैं जहाँ पे इक्कीस सौ, दो हज़ार, तेईस, तेईस सौ कनाल के जो मुख्तलिफ कॉम्पैक्ट पीसेज हैं उनकी ब्राउनिंग हुई नज़र आती है। अगर आप इस एंगल से देखें, ये मोटरवे के ऑपोजिट साइड पर जहाँ पे प्राइम टू की लैंड बनती है, प्राइम टू लैंड से देखें तो आपको टिल आप देख लें ओवरसीज़ ईस्ट, इसके साथ साथ गोल्फ कोर्स और गोल्फ कोर्स में जो फैसिलिटेशन सेंटर बन रहे हैं, जो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक है, प्लस साथ साथ जो इंटरचेंज की प्रीमिसेस है, न्यू टेक यूनिवर्सिटी की प्रीमिसेस हैं, तमाम प्रीमिसेस बड़ी क्लियरली विजिबल हैं। तो आने वाले दिनों में उम्मीद कर सकते हैं कैपिटल स्मार्ट सिटी अपने ओन पे एक नया स्टैंडर्ड सेट करने जा रहा है इंटरचेंज की फॉर्म में, और यही चीज़ जो आगे रेप्लिकेट होगी फिर लाहौर में और फिर जिस शहर में नया प्रोजेक्ट आएगा डेफिनेटली इस तरह के आपको नए लैंडमार्क्स देखने को मिलेंगे। So viewers, this was it from today. अगर आपको कैपिटल स्मार्ट या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।